आ, मैं Dr Anant Kumar Singh पटना में प्रैक्टिसिंग गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट हूँ, अरविंद हॉस्पिटल से अटैच्ड हूँ। World digestive health day 29 मई को सेलिब्रेट किया जाता है। इस बार का थीम है G E R D, gastroesophageal reflux disease. G E R D बहुत ही कॉमन फेनोमेनन है हमारे प्रैक्टिस में। अगर हम लोग कैलकुलेशन ले तो लाइफ में सबको एक आध बार इसका एक्सपीरियंस होता है, लेकिन जिन लोगों को बार-बार इसका एक्सपीरियंस होता है उन लोगों को ट्रीटमेंट या आगे जांच पड़ताल की ज़रूरत पड़ती है। बेसिकली हमारा जो फूड पाइप है, हम खाना खाते हैं उसके नीचे से फेगस है जिसे हम फूड पाइप बोलते हैं, उसके बाद स्टमक आता है जो फूड को एक्युमुलेट करता है। इसका जंक्शन बहुत लोगों में बहुत से कारणों से ढीला हो जाता है और उसके कारण स्टमक का भोजन रिफ्लक्स करता है फूड पाइप में, जिसे हम गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज बोलते हैं। इसके बहुत से कारण हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट कारण आज का लाइफस्टाइल। आज हम बहुत जंक फूड खाते हैं, स्पाइसी फूड खाते हैं और जल्दी में खाते हैं। योगा में कहा गया है खाना को पीजिए और पानी को खाइए, मतलब खाना को इतना चबाइए कि वो पीने लायक हो गया, पानी को धीरे-धीरे पीजिए। लेकिन आज के फास्ट लाइफस्टाइल में हम इसको फॉलो नहीं कर पाते और यही कारण है कि इस तरह से लाइफस्टाइल रिलेटेड डिजीजेज बहुत बढ़ रहे हैं और बहुत से परेशानी हम लोग को उससे होती है। इसके ऐसे तो विभिन्न प्रकार हैं। कॉमनली मुंह में खाना पानी आ जाना, सीना में जलन होना, कभी थोड़ा भी स्पाइसी इधर उधर खाने से जलन बढ़ जाना, आ, गला में खाना कभी-कभी खट्टा भी आता है, कभी क्षारीय या बिलस भोजन भी आ जाता है अगर ज़्यादा दिक्कत हो तो। तो ये सब कॉमन सिम्टम है। और जैसा कि मैंने पहले बताया कि हम सभी कभी न कभी इसे फेस किए, लेकिन जिसको फ्रिक्वेंट ये हो वो इस बीमारी से ग्रसित माना जाता है। इसका प्रायः हम लोग ट्रीटमेंट, जैसे कि हम देख रहे हैं कि ये लाइफस्टाइल रिलेटेड, रिलेटेड डिजीज है, इसलिए लाइफस्टाइल मॉडिफाई करके हम लोग ट्रीटमेंट करते हैं, जिसमें भरपेट भोजन नहीं करना, जितना पेट भरे उससे दो चार कम खाओ, स्पाइसी फूड जंक फूड से जहां तक हो बचे, हर कुछ देर पर मील लें, मील को का फ्रीक्वेंसी बढ़ाएं, वॉल्यूम घटाएं, और कुछ दवाइयां समय से दी जाती है जिसमें पीपीआई सबसे ज़्यादा यूज होते हैं। अब जहां तक इसके डायग्नोसिस की बात है तो सिम्टम बहुत कुछ कह देता है, सिम्टम सफिशिएंट है डायग्नोसिस करने के लिए। इन्वेस्टिगेशन पार्ट में हम लोग 24 आवर पीएच मॉनिटरिंग, उसके बहुत से टेक्निक हैं, ब्रावो टेक्निक ये सब बहुत कॉमन है। आ, ये एक गोल्ड स्टैंडर्ड माना जाता है, लेकिन ये एक कम्बरसम टेस्ट है और हिस्ट्री से सभी पेशेंट का करीब करीब डायग्नोसिस हो जाता है।
जिन लोगों को इसका सिम्टम बहुत प्रोलॉन्ग्ड होता है, उनमें हम लोगों को उससे हुए कॉम्प्लिकेशन, जिसमें सबसे खराब मैलिग्नेंसी तक के चीज़ बैरेट्स वगैरह होके देखा जाता है। इसके लिए अगर किसी आदमी बहुत दिनों से इस तरह का सिम्टम है तो उन्हें एंडोस्कोपी ज़रूर कराना चाहिए, जिससे एक डायग्नोसिस भी होता है और उससे हुए कॉम्प्लिकेशन जैसे एसोफेजियल स्ट्रक्चर, हाइटस अगर साथ में है एसोसिएटेड हाइटस हर्निया, या कोई अर्ली मैलिग्नेंट फीचर है तो हम बायोप्सी ले सकते हैं। इसलिए इंडोस्कोपी कराना जो भी लोग प्रोलॉन्ग जीआरडी से ग्रसित हैं उनको कुछ समय के बाद ज़रूर कराना चाहिए। इससे हम डिजीज़ के प्लानिंग और उसके कॉम्प्लिकेशन को मिनिमाइज कर पाते हैं। तो डायग्नोसिस हिस्ट्री के बेस कभी-कभी रेयर सर्कमस्टांसेज में हम लोग पीएच मॉनिटरिंग वगैरह करते हैं, जो प्रैक्टिकली बहुत कॉमन नहीं है। एंडोस्कोपी एक ऐसा टेस्ट है जो कि कॉम्प्लिकेशन को भी करता है, उसके ट्रीटमेंट प्लानिंग में मदद करता है। तो अगर बहुत दिनों से जीआरडी है तो एंडोस्कोपी कराएं और ट्रीटमेंट में फ्रीक्वेंट स्मॉल मील लेना, तुरंत खा के लेटने नहीं जाना, रात को सोने से पहले कॉफ़ी कॉफ़ी या चाय जैसा कैफीनेटेड ड्रिंक्स को अवॉइड करना, और जिन लोगों को ज़रूरत होता है डॉक्टर के सलाह में prolong PPI, proton pump inhibitor जो ओमेप्राजोल, इसोमेप्राजोल ग्रुप के हैं, ये सब ड्रग यूज़ किया जाता है ये, लेकिन डॉक्टर की देखरेख में होना चाहिए। कुछ इससे अलग चीज़ है लेकिन मिली जुली चीज़ है जो हमारे ये फास्ट लाइफ के कारण है, जैसे एरोफाजी। बहुत से लोग होते हैं हवा घोंट लेते हैं फिर डकार निकालते हैं। उसमें क्या होता है कि स्टमक का जो एसिडिक कंटेंट है वो फूड पाइप में आ जाता है, फिर वहाँ जलन होने लगता है और ये जीआरडी को प्रोवोक करता है। जैसा कि कहें एरोफाजी यानी हवा खाना, हवा सांस लेने की चीज़ है, खाने की नहीं। ये बहुत कॉमन प्रक्रिया है और इसका रिपोर्टिंग्स कम। बहुत लोग आपको बोलेंगे कि जैसे हमने हाथ दबाया तो भी डकार आ गया, ये सब एरोफाजी करते हैं और ये सब का रूट है स्ट्रेस। वो किसी कारण स्ट्रेस में है और इस तरह का काम करते हैं। दूसरा एक चीज है रूमिनेशन, जो जानवरों में कॉमन होता है, कस कस खा लिए फिर चबाए फिर गए। ये साइकेट्री पेशेंट में तो लिटरेचर में रिपोर्टेड है, लेकिन जो भी अच्छे लोग हैं ये करते हैं बहुत। हम तो बहुत से एक्सक्यूसिव एक्सक्यूटिव जो भी कंपनी एक्सक्यूटिव होते हैं जिनका फास्ट लाइफ है वो लोग करते हैं, वो अकेले में कॉमिट भी करते हैं कि ऐसा करना पड़ता है, बर्गर लेते खाते चल दिए तो उसको चबाए नहीं, तो इस तरह का फिनोमिनन होता है और ये सब जीआरडी को प्रोवोक करता है, लेकिन इसका रिपोर्टिंग कम है, लोग कहने से कतराते हैं और ये जीआरडी को प्रोवोक करता है। तो गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिसीज बहुत कॉमन है, इसे जानिए। इसका मैनेजमेंट बहुत नो डाउट बहुत लंबा चलता है, लेकिन लाइफस्टाइल मैनेजमेंट मेन मैनेजमेंट है और डॉक्टर के देख में पीपीआई या प्रोकाइनेटिक से थेरेपी, ये इसका समुचित इलाज है। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपना ये बात कंक्लूड करना उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये अच्छा लगा होगा।